haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड के नौवीं कक्षा के छात्रों के परसों 17 फरवरी 2024 को इंग्लिश विषय का एग्ज़ाम है, इसलिए आज मैं आपको इस वीडियो में इंग्लिश विषय की तैयारी करवाने के लिए जो इंग्लिश के अंदर ग्रामर के इंपॉर्टेंट सेंटेंस हैं उनकी तैयारी करवाऊंगा। और इम्पोर्टेंट सेंटेंसेस की तैयारी करने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि पिछले सालों के जो क्वेश्चन पेपर हैं, जो haryanaboard ने एग्ज़ाम लिए हैं, उन क्वेश्चन पेपरों के अंदर जो एग्जाम क्वेश्चन पूछे गए हैं यानी कि सेंटेंसेस आए हैं, उन सभी सेंटेंसेस की आपको तैयारी करनी चाहिए। इस वीडियो के अंदर मैं 2021 के क्वेश्चन पेपर में जितने भी सेंटेंसेस आए थे ग्रामर के, उनके आंसर बताऊंगा और बताऊंगा कि कैसे इनको सोल्व करना है। इससे पहले 2023 और 2022 के क्वेश्चन पेपर में जितने भी सेंटेंसेस आए थे ग्रामर के, मैं सोल्व कर चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप उन दोनों सालों के क्वेश्चन के अंदर जो सेंटेंसेस आए थे उनकी, उनको भी देख लीजिए। क्योंकि अगर आप तीनों सालों के क्वेश्चन पेपर के जो ग्रामर के सेंटेंसेस हैं उनकी अगर तैयारी कर लेते हैं तो आपके ये मान के चले कि आपके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो सेंटेंसेस हैं वो तैयार हो जाएंगे और इनमें से ही आपके एग्जाम में कोई ना कोई सेंटेंस ज़रूर आएगा, ज़रूर आएंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं 2021 का क्वेश्चन पेपर है, 9वीं कक्षा का है, इंग्लिश विषय का है। और इसके बाद मैं आपको जो मोस्ट इंपॉर्टेंट 2 नंबर वाले क्वेश्चन है और उसके बाद जो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है 5 नंबर वाले क्वेश्चन, उनकी तैयारी भी करवाऊंगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर लें ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो यहाँ से आपके ग्रामर के क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं सेक्शन सी से, और अटेम्प्ट एनी 15 क्वेश्चन, लेकिन अब की बार जो है आपको सिर्फ 10 करने हैं और 12 सेंटेंसेस दिए जाएंगे। 2 कोई भी सेंटेंसेस आप छोड़ सकते हैं। टोटल 10 करने हैं यानी कि 10 नंबर के हैं। पहले ये 15 नंबर के आते थे, इस साल 10 नंबर के आएंगे। तो fill in the blanks with appropriate modal, यानी कि मॉडल वाले सेंटेंसेस हैं। तो पहला सेंटेंस देखें, मॉडल फिल करना है इसके अंदर। We dash respect our elder. तो जहाँ पर भी हम किसी से यूँ कह इस तरह का सेंटेंसेस हो जिसके अंदर ये फीलिंग आई कि हमें ये चीज़ करनी चाहिए, यानी कि किसी को सलाह दी जा रही है, तो सलाह देने के लिए शुड का यूज़ किया जाता है। We should respect our elders, यानी कि हमें अपने बड़ों का आदर करना चाहिए। तो इस वजह से इसके अंदर जो आंसर आया है वो शुड आया है। उसके बाद जो सेंटेंसेस है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये कई बार रिपीट हो चुका है। और इसके अंदर आशीर्वाद दिया गया है, मे गॉड ब्लेस यू, यानी कि भगवान तुम्हें दीर्घ आयु दें। तो ऑप्शन डी जो है वो आपका आंसर होगा, क्योंकि इस तरह के सेंटेंसेस के अंदर जो है मे का प्रयोग किया जाता है आशीर्वाद देने के लिए। उसके बाद है she dash swim very well. यहाँ पर एबिलिटी के बारे में बता रहा है कि वो अच्छे से तैर सकती हैं। तो जब हम किसी की एबिलिटी के बारे में बताते हैं या अपनी बता रहे हैं या किसी दूसरे की, तो उसको बताने के लिए हम कैन का यूज कर सकते हैं। She can swim very well, यानी कि वो अच्छे से तैर सकती है। उसके बाद नेक्स्ट देखें, बी पार्ट है fill in the blanks with suitable articles. अब आर्टिकल फिल करने हैं इसके अंदर।
तो पहला है क्रिसमस फॉल ऑन 25 दिसंबर, तो जो तारीख होती है इससे पहले कोई भी आर्टिकल नहीं आता है, इस वजह से ऑप्शन डी जो है आपका आंसर बन जाएगा नो आर्टिकल। उसके बाद है Mohan, Mohan's father is dash electrician, electrician में जो है ई आएगा तो एन। देखिए जो ए और एन वाले हैं ये बिल्कुल ही आसान होते हैं, बस आपको किस चीज़ को ध्यान में रखना है कि इस डैश के बाद जो भी वर्ड यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है इलेक्ट्रीशियन, जैसा आप इसको पढ़ोगे बिल्कुल वैसा ही इसको आपको हिंदी में लिखना है। अगर मैं इलेक्ट्रीशियन को हिंदी में लिखता हूँ तो पहला अक्षर ई बनेगा और पहला अक्षर इनमें से आता है ए आ ई ई उ ऊ, यानी कि ये जो बारह है अगर इसमें से पहला अक्षर आता है तो आंसर के अंदर एन आ जाएगा। और अगर कोई ऐसा वर्ड है यहाँ पर, ऐसा शब्द है, उसको आप पढ़ोगे और जब उसको हिंदी में लिखोगे वैसा का वैसा, जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पर टेबल होता तो टेबल को आप लिखते हो तो इसमें पहला अक्षर बनेगा टे, तो आंसर में जो है आ जाता ए, यानी कि पहला अक्षर अगर क ख ग घ ये जो होते हैं इनमें से अगर पहला अक्षर बनता है तो आंसर में आएगा ए, और अगर ए आ ई ई में से बनता है पहला अक्षर तो आंसर में आ जाएगा एन। और दा जो है स्पेसिफिक और यूनिक के लिए यूज किया जाता है। उसके बाद अगला सेंटेंस देखें, अगला सेंटेंस देखें, मिल्क कॉस्ट फिफ्टी रुपीज़ ए लीटर। अब यहाँ पर ए क्यों आया, देखिए आप लीटर लिखा हुआ है यहाँ पर, लीटर को अगर आप यूँ का यूँ हिंदी में लिखेंगे तो पहला अक्षर ल बनेगा और ये क ख के अंदर आता है तो क ख में आता है तो आंसर में आ जाएगा ए। उसके बाद देखें fill in the blanks with appropriate conjunction, conjunction वाले हैं तो पहला सेंटेंस देखें, I was ill dash I didn't go to works, कहते हैं कि मैं बीमार था इसलिए मैं जो है घूमने नहीं जा सका, वो वर्क सॉरी का, काम पर नहीं जा सका, वर्क पर, तो इसमें आ जाएगा सो। उसके बाद है Mohan is an obedient son dash a loving brother, और आंस-, इसका आंसर बनेगा and. Mohan is an obedient son, ये मोहन जो है एक आज्ञाकारी बेटा है और एक लविंग ब्रदर भी है, प्यार करने वाला भाई भी है। उसके बाद अगला है he is rich but miser, वो अमीर है परंतु दुखी है, तो बट आ जाएगा इसमें। उसके बाद अगला देखें डी पार्ट है change the following into indirect speech, यानी कि नरेशन है।
अब यहाँ पर सेंटेंस देखिए नरेशन का पहला, I said to the children do not make a noise. यहाँ पर बच्चों को जो है मना किया गया है, do not. तो यहाँ पर क्या करना है आपको ध्यान में रखना है, ये वाला पार्ट रिपोर्टिंग वर्ब है और ये वाला पार्ट रिपोर्टिंग स्पीच है। तो यहाँ पर रिपोर्टिंग स्पीच में जो है किसी काम के लिए मना किया गया है, अगर मना किया गया है तो उसके लिए वर्ड यूज किया जाता है। रिपोर्टिंग वर्ब में जब आप चेंज करोगे तो फॉरबैड आएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा I forbade the children to make a noise. और कनेक्टर का जो काम करेगा वो करेगा टू, जोड़ने का काम। तो आई फॉरबैड द चिल्ड्रन, मैंने बच्चों को इनकार किया टू मेक ए नॉइज यानी कि शोर करने से। तो पहले क्वेश्चन का जो है आंसर इस तरह से बनेगा। और ये फॉरबैड इस वजह से आया है क्योंकि यहाँ पर काम के लिए मना किया गया है और फॉरबैड मना करने के लिए यूज किया जाता है। उसके बाद दूसरा सेंटेंस देखें। अब दूसरा सेंटेंस देखें यहाँ पर, the teacher said honesty is the best policy. अब यहाँ पर रिपोर्टिंग स्पीच के अंदर मोरल आ गया, ये मोरल है। तो ऐसा कोई सेंटेंस आ जाए रिपोर्टिंग स्पीच के अंदर, इसके अंदर जिसको बदल नहीं सकते हैं, मान लीजिए कोई हिस्टोरिकल फैक्ट आई आ जाए यानी कि ऐतिहासिक घटना आ जाए, या फिर यूनिवर्सल ट्रूथ आ जाए, या कोई इमेजिनेशन यानी कि कल्पना की गई हो उसके बारे में लिखा हो, तो ये चीज़ें जो हैं चेंज नहीं होती हैं। तो हमें क्या करना होता है, सेंटेंस में सिर्फ दैट लगाना होता है और बाकी यूँ का यूँ रहेगा। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी बनेगा। द टीचर सेड बिल्कुल सेम है, कोमा इन्वर्टेड कोमा हट जाएगा, दैट लग जाएगा कनेक्ट करने के लिए, और ये दोनों आपस में जुड़ गए हैं तो इस वजह से ये जो एच बड़ा था कैपिटल था अब ये स्मॉल हो जाएगा। Honesty is the best policy बिल्कुल सेम यूँ का यूँ है और लास्ट में फुल स्टॉप। तो इस तरह से जो है आपका आंसर बनेगा। उसके बाद आप दूसरा अगला सेंटेंस देखिए, she says I am ill. अब यहाँ पर ध्यान रखना है, यहाँ पर सेज लिखा हुआ है यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। रिपोर्टिंग वर्ब अगर प्रेजेंट में है तो रिपोर्टिंग स्पीच का जो टेंस होता है वो बदलता नहीं है, तो रिपोर्टिंग स्पीच का जो है टेंस नहीं बदलेगा। तो आंसर बनेगा सी सेज यूँ का यूँ रहेगा, कोमा इन्वर्टेड कोमा हट जाएँगे, इसकी जगह आ जाएगा दैट। और आई जो है रिपोर्टिंग स्पीच का फर्स्ट पर्सन है और फर्स्ट पर्सन जो है वो रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार बदलेगा। तो ये सी है तो इस वजह से ये यहाँ पर सी आ गया। और ये प्रेजेंट कंटिन्यूस का है क्योंकि आई के साथ प्रेजेंट कंटिन्यूस में एम आता है, लेकिन प्रेजेंट कंटिन्यूस में सी के साथ इज आता है, तो इसलिए यहाँ पर इज आ गया, सी इज इल। तो इस तरह से ये आंसर आपका बनेगा। उसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस देखें, Choose the sentences with correct punctuation, यानी कि पंक्चुएशन वाले हैं। तो ये सेंटेंस है और इसके अंदर जो गलतियां हैं वो हमें छांटनी है, वो ठीक करनी है। अब आपको पता है जब भी सेंटेंस लिखा जाता है तो पहला अक्षर हमेशा बड़ा आता है। चंडीगढ़ का वैसे भी सी जो है कैपिटल होगा क्योंकि ये नाउन है, नाम है। तो इसका जो आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन सी, चंडीगढ़ का सी कैपिटल है। Is the capital of Haryana, Haryana का नाम है स्टेट का, तो इसका भी जो एच है वो कैपिटल होगा और उसके बाद लास्ट में लग जाएगा फुल स्टॉप। तो इस तरह से ये आंसर है अब आपका। उसके बाद अगला सेंटेंस देखिए, दे सेड टू मी। जैसे ही आप इसको पढ़ेंगे दे सेड टू मी, तो अभी अभी आपने जो है नरेशन के सेंटेंसेस देखे थे, तो ये बिल्कुल नरेशन जैसा ही है, यानी कि इसका जो स्ट्रक्चर बनेगा वो नरेशन जैसा बनेगा। तो नरेशन में जैसे कि यहाँ पर देखें आंसर जो है ऑप्शन सी है। पहला अक्षर हमेशा बड़ा होता है तो दे बड़ा हो जाएगा, सेड टू मी। और आपने देखा था कि क्वेश्चन के अंदर जो है कोमा लगा हुआ था, रिपोर्टिंग वर्ब को रिपोर्टिंग स्पीच से अलग करने के लिए कोमा, कोमे का यूज़ होता है, तो कोमा लगा दिया। और रिपोर्टिंग स्पीच जो होती है वो कोटेशन मार्क के अंदर होती है, यानी कि इन्वर्टेड कोमा के अंदर होती है, तो इन्वर्टेड कोमा लग, लग गया। और रिपोर्टिंग स्पीच का पहला अक्षर जो है वो बड़ा होगा, तो इसलिए ए यहाँ पर बड़ा हो गया। और अगर ये आर से शुरू है, यानी कि हेल्पिंग वर्ब से शुरू है, तो इसका मतलब ये क्या है, इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, तो इंटेरोगेटिव का साइन लगा दिया यहाँ पर क्वेश्चन मार्क, और लास्ट में जो है कोटेशन मार्क यानी कि इंटेरोगेट इन्वर्टेड कोमा को बंद कर दिया। तो इस तरह से जो है ये आपका आंसर बनेगा। उसके बाद तीसरा सेंटेंस देखें। नेक्स्ट सेंटेंस है Divyansh had a banana, an apple, a papaya and a mango. जब भी आपको पता है कि बहुत सारी चीज़ों के नाम आते हैं तो उनको अलग करने के लिए कोमे का यूज किया जाता है। और जब भी सेंटेंस शुरू होता है पहला अक्षर बड़ा होता है, तो इसका आंसर ऑप्शन बी है। दिव्यांश का डी बड़ा कर रखा है, हैड ए बनाना, बनाना के बाद कोमा लगा दिया, एप्पल के बाद कोमा लगा दिया, और यहाँ पर कनेक्टर एंड है, इस वजह से पपाया और मैंगो के बीच में कोई कोमा नहीं आएगा और लास्ट में लग जाएगा फुल स्टॉप। तो इस तरह से ये आपका आंसर बनेगा। उसके बाद नेक्स्ट है fill in the blanks with correct form of verb, यानी कि टेंस वाले हैं। पहला सेंटेंस देखें, my mother dash to temple daily. अब यहाँ पर डेली लिखा हुआ है और जो काम डेली रूटीन में होता है उसको बताया जाता है प्रेजेंट इनडेफिनाइट से। तो यहाँ पर आ जाएगा माय मदर गोज, क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनाइट के अंदर अगर subject singular number third person होता है तो वर्ब के साथ एस और ई एस लग जाता है, तो गो के साथ ई एस, ई एस लग जाएगा। इस वजह से जो है ऑप्शन बी जो है आपका आंसर है। उसके बाद देखिए अगला sentence, he dash a film last week. अब यहाँ पर देखें लिखा हुआ है लास्ट वीक, यानी कि पास्ट का सेंटेंस है, तो ये पास्ट इंडेफिनाइट का है। तो he saw a film last week, यानी कि उसने पिछले सप्ताह एक फिल्म देखी, तो ये सी की सेकंड फॉर्म है यहाँ पर सा।
उसके बाद अगला सेंटेंस देखें, I dash TV when it started to rain. तो यहाँ पर ये भी पास्ट का सेंटेंस है। तो वी वर वॉचिंग टीवी, यानी कि हम टीवी देख रहे थे जब बारिश शुरू हुई। तो इस तरह से जो है ऑप्शन डी जो है इसका आंसर होगा। तो ये थे आपके 2021 के क्वेश्चन पेपर से सभी ग्रामर के जो सेंटेंस थे उनका सॉल्यूशन। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।